हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अर्पित आपके अपने YouTube channel IAS PCS academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। एक बार फिर हम आज तीस क्वेश्चनों की श्रृंखला लेकर आए हैं जो कि पेडालॉजी स्पेशल हैं, जो कि CTET के हैं। आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, आपकी कक्षा का एक छात्र राजू एक सृजनशील छात्र है, सृजनशील छात्र है तो उसकी बुद्धि लब्धि का स्वरूप होगा, मतलब सृजनशील है तो औसत से कम, औसतन या कह नहीं सकते या औसत से अधिक। क्या कह रहा है? सृजनशील, तो क्या हो जाएगा? मतलब वो सामान्य बच्चों से अधिक उसकी बुद्धि लब्धि होगी तभी तो वो एक सृजनशील बालक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, औसत से अधिक। नेक्स्ट, पूर्व माध्यमिक बच्चों के लिए, पूर्व माध्यमिक बच्चों के लिए निम्न में से कौन सी क्रिया एक कार्यात्मक क्रिया का स्वरूप है? देखिए, अपने साथ की आयु के बच्चों में घुल मिल जाना, मिट्टी के एक खिलौने को दो भागों में तोड़कर उसे दोबारा उड़ना, दस तक के पहाड़ों को मुंहजबानी याद कर लेना, माध्यमिक कक्षा की कक्षा की किताबों का अध्ययन कर लेना। तो क्या कह रहा है? कार्यात्मक क्रिया का उदाहरण स्वरूप है, तो हो जाएगा बी, मतलब मिट्टी खिलौनों के दो भागों में तोड़कर उसे दोबारा बनाना, मतलब बच्चे बनाया फिर तोड़ दिया, तो एक क्रिया का कार्यात्मक स्वरूप है। निम्नलिखित में से किसने बच्चों की, किसने बच्चों की अंतःक्रियाओं को उनके विकास का मूल आधार माना है? मतलब निम्नलिखित में से किसने बच्चों को, बच्चों की अंतःक्रियाओं को उनके विकास का मूल आधार माना है? तो किसने माना है? हमारे लेव वाइगोत्स्की साहब ने। क्या माना है? अंतःक्रियाओं को उनका मूल विकास का आधार माना है लेव वाइगोत्स्की ने। आप अपनी कक्षा के बालकों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं। किसकी? समाजीकरण की, अपने विद्यालय के बच्चों में। तो आप निम्न में से क्या कदम उठाएंगे? बालकों को स्कूल की परंपराओं से परिचित कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। बालकों को समाज में प्रचलित मान्यताओं के विषय में जानकारी देंगे, बिल्कुल देंगे। तो ये सभी हो जाएगा। अगर बच्चे में हमें समाजीकरण की भावना जागृत करनी है तो हमें ये सारे उपाय करने पड़ेंगे। आपकी कक्षा की एक छात्रा रजनी की लंबाई पिछले वर्ष की तुलना में लगभग छः इंच बढ़ गई है। कितने? छः इंच बढ़ गई है। इसके इस परिवर्तन को आप क्या कहेंगे? मतलब उसकी लंबाई में वृद्धि होगी तो आप इसके परिवर्तन को क्या कहेंगे? रजनी का विकास तेजी से हो रहा है। देखिए यहाँ विकास से कोई तात्पर्य नहीं है। रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही है, रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही, तो ऑप्शन बी हो जाएगा।
किसी बच्चे के विकास की प्रक्रिया का आरंभ हो जाता है, मतलब कोई बच्चा है उसकी जो विकास है, डेवलपमेंट कहाँ से प्रारंभ हो जाता है, मतलब कहाँ से? दो वर्ष की आयु से, पाँच वर्ष की या सात वर्ष की आयु से या माँ के गर्भ से। तो बच्चे का विकास माँ के गर्भ से ही प्रारंभ हो जाता है, जिसको कहते हैं भ्रूणावस्था। विकास की सबसे जटिल अवस्था है शैशवावस्था, किशोरावस्था, युवा प्रौढ़ावस्था या वृद्ध प्रौढ़ावस्था। सबसे जटिल, सबसे कठिन काल किशोरावस्था सबसे कठिन काल है। किलपैट्रिक, किसने कहा? किलपैट्रिक। और हमारे स्टेनली साहब ने भी कहा है क्या? किशोरावस्था तनाव, झंझावट या तूफान की अवस्था है। तो किशोरावस्था इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। एक विद्यार्थी के असामाजिक व्यवहार को सुधारने के लिए कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए? क्या कह रहा है? नहीं करना चाहिए। दूसरे विद्यार्थियों से कहना कि वह उसके साथ ना खेलें। विद्यार्थी समस्या पर विचार करना बिल्कुल करना चाहिए। उसको परामर्शदाता के पास भेजना बिल्कुल करना चाहिए। उसके परिवार सदस्यों से बात करना बिल्कुल करना चाहिए कि बच्चा इस तरह क्यों कर रहा है, कर सकते हो आप। तो ऑप्शन ए है कि दूसरे बच्चों से ये मत कहिए आप कि आप इसके साथ ना खेलो, तो इस पर और उसके ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, हीन हीन भावना जागृत होगी उस बच्चे में। जब कोई बच्चा अपनी समस्या का समाधान स्वयं करने लगता है तो उसमें निम्न में से क्या गुण विकसित हो जाता है? जब कोई बच्चा अपने आप अपनी समस्या करने लगता है हल, तो उसे क्या कहेंगे हम लोग? वैज्ञानिक अन्वेषक। क्या कहेंगे? वैज्ञानिक अन्वेषक, मतलब अब अपने आप को खुद करने लगा है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा बच्चा, कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है? संबंध नहीं है, नहीं है पूछ रहा है। सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता बिल्कुल है। संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता बिल्कुल है। शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकलना, संगीत की आवश्यकता बिल्कुल है। इसका यहाँ पे कोई तात्पर्य नहीं है भाई, वो तो शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकला, इसका इससे क्या रिलेशन है? कुछ नहीं है। मनोवैज्ञानिक पूछ रहा है ना। अधिगम को प्रभावित करने वाले वाला कारक, मतलब अधिगम को प्रभावित करने वाला शिक्षक से संबंधित कारक नहीं है, शिक्षक से संबंधित कारक नहीं है। विषय का ज्ञान होना चाहिए, मनोविज्ञान का ज्ञान, व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान, अनुशासनहीनता ये भी होना चाहिए शिक्षक के अंदर, ये भी होना चाहिए। और विभिन्न मतलब व्यक्ति के भेदों का ज्ञान होना चाहिए, कौन सा व्यक्ति किस हिसाब से पढ़ेगा, कोई उच्च क्षमता का बालक है, कोई निम्न क्षमता का बालक है, तो उसको उसके अनुसार पढ़ाना। तो अनुशासनहीनता का शिक्षक के अधिगम से कोई तात्पर्य नहीं है। जब अधिगम करने वाले में स्वयं ही अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करते हुए तनाव उत्पन्न होता है तो यह स्थिति कहलाती है। यह स्थिति क्या कहलाती है? आंतरिक अभिप्रेरणा। क्या कहलाती है? आंतरिक अभिप्रेरणा। जब अधिगम करने वाले में स्वयं ही अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करते हुए तनाव उत्पन्न हो जाता है, मतलब अधिगम का कार्य करते हुए स्वयं अपने ही आप तनाव उत्पन्न हो जाता है, तो उसे आंतरिक प्रेरणा कहते हैं। कई बार देखा होगा आपने, कई लोग आपस में अपने आप ही बातें करते रहते हैं। निम्नलिखित में से किस शिक्षा मनोवैज्ञानिक ने अभिप्रेरणा एवं अधिगम के बीच संबंध स्थापित करते हुए यह कहा कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए उत्तरदायी है? अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए उत्तरदायी है। तो यह बात किसने कही है? स्किनर ने। किसने? स्किनर ने। नेक्स्ट, सृजनात्मकता एक गुण है जिससे किसी नवीन तथा इच्छित वस्तु का निर्माण होता है। निम्न में से एक कथन किसने कहा है? यह कथन कहा है हमारे डांडेकर साहब ने कि सृजनात्मकता एक गुण है जिससे किसी नवीन तथा इच्छित वस्तु का निर्माण होता है। नेक्स्ट, आपकी कक्षा के एक छात्र को बहुत गुस्सा आता है तो आप क्या करेंगे? आपकी कक्षा में एक छात्र से बहुत गुस्सा आता है तो इस कंडीशन में आप क्या करेंगे? उसका नाम विद्यालय से कटवा देंगे? नहीं। उसे बहुत अधिक गृह कार्य देंगे? नहीं। उसे शारीरिक दंड देंगे जिससे वह दोबारा गुस्सा ना? नहीं। कक्षा में शांत एवं खुशहाल वातावरण बनाएँगे ताकि छात्र अपने गुस्सा अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सके। ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। एक आदर्श शिक्षक में निम्न में से क्या गुण निहित होना चाहिए? कक्षा में ज़्यादा से टिप्पणी ना करना। देखिए अब सबसे अच्छा यही हो जाएगा, इसी को हम मान लेंगे। अब भाई आप शिक्षक हो तो आप में सबसे पहला गुण यही होना चाहिए कि आप किसी की जाति विशेष के लिए कोई टिप टिप टीकिया टीका या टिप्पणी ना करें, तो ये सही हो जाएगा। तो बाल देखिए आप पढ़िएगा आगे, लेकिन ऑप्शन ए हमारा क्लियर हो जाएगा। पारंपरिक बाह्य परीक्षा की तुलना में, पारंपरिक बाह्य परीक्षा की तुलना में वर्तमान समय में विद्यालय आधारित मूल्यांकन को सुदृढ़ करने की आवश्यकता क्यों है? मतलब बाह्य परीक्षा की तुलना में जो वर्तमान समय में विद्यालय आधारित मूल्यांकन करना क्यों जरूरी है, इसके लिए क्या कारण हो सकता है? देखिए, क्योंकि विद्यालय आधारित मूल्यांकन में बच्चों की सभी योग्यताओं का मूल्यांकन होता है। बिल्कुल सही बात है, एकदम बिल्कुल बढ़िया बात कही है इसने, ऑप्शन ए ने, क्योंकि विद्यालय आधारित अंक जो मूल्यांकन होगा उसमें हम बच्चों की सब कुछ देख लेंगे, बच्चे का किस चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहा है, किसमें भाग ले रहा है, खेलकूद, गायन प्रतियोगिता, स्कूल में कई प्रकार की प्रतियोगिताएँ होती हैं तो उनमें भाग ले रहा है, तो हम इस प्रकार उसका मूल्यांकन कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई बाहरी करेगा तो वो सिर्फ उसका जो उसके नंबर आएंगे उसके आधार पर ही करेगा। तो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सबसे बेस्ट ऑप्शन ए। आप अपनी कक्षा के छात्रों में परिपक्वता का अवलोकन करते हैं, परिपक्वता का अवलोकन करते हैं। आप पाते हैं कि कुछ छात्र उम्र से पहले ही परिपक्वता प्राप्त कर चुके हैं, उम्र से पहले कर चुके हैं, जबकि कुछ छात्र परिपक्वता प्राप्त करने की उम्र में तो हैं लेकिन उनमें परिपक्वता नहीं है। इसका कारण हो सकता है कुछ छात्र पा चुके हैं कुछ नहीं, तो इसमें क्या हो सकता है? कक्षा में उनके बैठने का क्रम नहीं, व्यक्ति विभिन्नता हो सकती, बिल्कुल बिल्कुल यही होगा हमारा भाई, व्यक्ति विभिन्नता हो सकती है, कोई जल्दी सीख लेता है, कोई बाद में सीख लेता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। एक क्वेश्चन कट गया है। पियाजे के अनुसार किसी बालक में तार्किकता का अभाव किस आयु तक होता है? मतलब बच्चा तार्किकता का अभाव कब तक होता है, कब तर्क वितर्क नहीं कर सकता, कब किस उम्र तक बच्चा तर्क वितर्क नहीं कर सकता है? तो हमारा हो जाएगा सात वर्ष। क्या हो जाएगा? सात वर्ष। इससे उम्र की, इससे जो आगे की उम्र है उसमें बच्चा तर्क करना स्टार्ट कर देता है। जो हमारे पियाजे महोदय हैं इन्होंने चार चरण बताए हैं संज्ञानात्मक विकास के। निम्न में से क्या किसी बच्चे के भाषा विकास का प्रारंभिक रूप नहीं है? रोना, रोना तो है बच्चे का भाई, हाव भाव है, बलबलाना, आकलन, आकलन नहीं है, प्रारंभिक रूप नहीं, प्रारंभिक पूछ रहा, शुरुआत में बच्चे का आकलन कुछ इससे कोई मतलब ही नहीं है, बच्चे का छोटा होता छोटा एक दो साल का, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। चयन के प्रकार के सभी प्रश्न प्रकार के प्रश्न होते हैं। चयन के प्रकार के प्रश्न सभी किस प्रकार के होते हैं? तो वस्तुनिष्ठ प्रकार के होते हैं। जैसे ऑप्शन दिए होते हैं ना, चयन कर रहे हो इनमें से, तो कैसे वस्तुनिष्ठ होते हैं ना, तो ऑप्शन ए हो जाएगा वस्तुनिष्ठ।
यदि किसी छात्र ने अपने वातावरण से सामंजस्य करना सीख लिया हो तो एक शिक्षक होने के नाते आपका विचार होगा कि वह छात्र मंदबुद्धि है, बुद्धिमान है, अपनी आयु से अधिक बुद्धिमान है या मूर्ख है। तो अगर कोई बच्चा अपने वातावरण से सामंजस्य करना सीख लिया है तो मंदबुद्धि और मूर्ख तो बिल्कुल नहीं होगा। और ज़रूरी नहीं कि वो अपनी आयु से अधिक बुद्धिमान हो, लेकिन वो बुद्धिमान हो सकता है, इसके पूरे चांस हैं, क्योंकि उस वातावरण में सामंजस्य कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो बुद्धिमान का, बुद्धिमत्ता का प्रतीक है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा। प्रोजेक्ट प्रणाली प्रोजेक्ट प्रणाली का प्रयोग निम्नलिखित में से किस पद्धति के अंदर किया जाता है? मतलब प्रोजेक्ट प्रणाली। तो प्रोजेक्ट प्रणाली का अध्ययन किस किया जाता है? तो पारंपरिक शिक्षा, प्रगतिशील शिक्षा, वैदिक शिक्षा, सामान्य शिक्षा। तो एक जो प्रगतिशील शिक्षा है उसमें हम लोग प्रोजेक्ट विधि का यूज करते हैं। किसमें? प्रगतिशील शिक्षा में। वैदिक शिक्षा में बिल्कुल नहीं, पारंपरिक शिक्षा में भी नहीं। सृजनशील बालक का गुण नहीं है। सृजनशील बालक का गुण नहीं है, क्या नहीं है? विचारों में स्वतंत्रता बिल्कुल है, किसी भी घटना को अधिक गंभीरता से ना लेना, दमन से अधिक से अधिक प्रयोग, दमन का अधिक से अधिक प्रयोग, नवीनता तथा जटिल, मतलब नवीनता और जटिलता में अभिरुचि। तो सृजनशील वाला विचारों में स्वतंत्र बिल्कुल होते हैं कि कोई भी घटना को स्वतंत्र रूप से लेते हैं, मतलब अधिक गंभीरता से ना लेना बिल्कुल नहीं है, नहीं है पूछ रहा है ना। तो दमन का अधिक से अधिक प्रयोग, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। बाल केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत नहीं है। क्रियाशीलता का सिद्धांत बिल्कुल है, निर्माण का सिद्धांत बिल्कुल है, रुचि का सिद्धांत बिल्कुल है, अनिश्चित उद्देश्य का सिद्धांत ये बिल्कुल नहीं है। बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य कोई निश्चित, मतलब कोई उसका उद्देश्य ही निश्चित नहीं है, अनिश्चित उद्देश्य है। ये कैसी बाल बाल केंद्रित शिक्षा हुई तो, तो एक बेकारी की शिक्षा हो जाएगी भाई, इसका कोई उद्देश्य ही ना हो तो वो शिक्षा बेकारी कहलाएगी। जो बालक डैश डैश से ग्रस्त हैं वह पढ़ने में अक्षमता का प्रदर्शन करते हैं। किससे ग्रसित बालक पढ़ नहीं पाते हैं तो वो क्या हो जाएगा? डिसलेक्सिया, ठीक है ना, पठन विकार। पियाजे के अनुसार बालक किस अवस्था में अपनी शारीरिक क्रियाओं के साथ समन्वय करते हुए संसार का अन्वेषण करने लगता है?
तो संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो क्वेश्चन क्या था? बालक किस अवस्था में अपनी शारीरिक क्रिया के साथ समन्वय करते हुए संसार का अन्वेषण करने लगता है? तो क्या हो जाएगा हमारा? संवेदी प्रेरक अवस्था। बच्चा शुरुआत से ही शारीरिक क्रियाओं से समन्वय करना शुरू कर देता है। कक्षा में प्रस्तावना प्रश्न पूछना शिक्षण की किस किस सूत्र पर आधारित है? प्रस्तावना प्रश्न पूछना शिक्षण किस सूत्र पर आधारित है? तो हमारा यह है ज्ञात से अज्ञात की ओर, जो मतलब आपसे पहले आता था, फिर उसके बारे में उसी नए नया जोड़कर शिक्षक द्वारा पढ़ाया जाना, मतलब ज्ञात से अज्ञात की ओर। निम्नलिखित में से कौन बुद्धि की परिभाषा नहीं है? बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, बिल्कुल। बुद्धि ज्ञान अर्जन करने की क्षमता, बिल्कुल। जीवन की अपेक्षाकृत नवीन परिस्थितियों से अपना सामंजस्य करने की व्यक्ति की योग्यता ही बुद्धि है, बिल्कुल है। राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक शक्ति प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त बुद्धि उक्ति ही बुद्धि है, नहीं ऐसा जरूरी थोड़ी है। बहुत से लोग राजनीतिक में नहीं है, कुछ लोग आर्थिक रूप से कमजोर हैं, कुछ लोग सामाजिक शक्ति कम है, तो क्या वो उनके पास बुद्धि नहीं है? ऐसा कुछ नहीं है ना। तो ऑप्शन डी हो जाएगा, नहीं है जो। एक सौ बावन, अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, यह कथन किसने कहा? यह कथन कहा रेवर्न ने। किसने? रेवर्न ने। तो हमारे आज के तीस क्वेश्चन हो गए कंप्लीट, जो कि पेडोलॉजी स्पेशल थे। तो देखिए आप ऐसे ही साथ बनाए रखिए हमारे लोगों का, और तीस क्वेश्चन मिल गए हैं आपको, जो काफ़ी हेल्पफुल होंगे आपके एग्जाम में। एग्जाम अब आ ही गया है, आपके सिर पर ही है, तो इसलिए आप लोग जितनी हो सके उतनी प्रैक्टिस करिए। आप पढ़ें तो कुछ ही नहीं, जहाँ तक हो तो आप लोग प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस, ठीक है। तो आज की क्लास समाप्त होती है। जय हिंद, वंदे मातरम।